तो आज जहां मेडिसेन बढ़ने वाले हैं उसका नाम है थैल्सपी बर्सा पास्टोरिस यह एक शॉर्ट मेडिसेन है इसके कोई ज्यादा ड्रग पिच्चर नहीं आती बस यह फीमेल रेमेडी के तौर पे इसको दिया जाता है जैसे जब हमें सर्जरी में थ्रैप्स लिखन कोई ब्लीडिंग एक्सेसोरी है उसमें इसमें मेडिसेन दी जाती है इसका कॉमन नेम है शेफ़र्ड पर्स और फैमिली है क्रूसी फेरे इस वान ओव था इंपोर्टेंट एंटी हैम्रेजिक रेमेडी इस और अवर मेटीरिया मेडिका और इस फ्रीक्वेंटल यूट्री मेडिटियक रेमेडी है टाया है इसको यूट्राइन हैम्रेज का केसा है तो इसमें इसको फ्रीक्वेंड़ली यूज किया जाता है नो कि यूट्रोचने के इसमी फ्रीक्वेंटल यूज किया सो बेसिकली है रोगने के काम यूट्री ब्रोचने काम ऊती है hematuria यानि कि अगर blood आ रहा है urine में उसमें भी ये अच्छा काम करती है hemorrhage, licoria, metroragia यानि कि intermittent flow है blood का uterus का cancer है renal calculi, fibroma इन सभी conditions में medicine अच्छा काम करती है guiding symptom देखे so there is profuse passive hemorrhage from every outlet of the body where the correct of blood is dark and clotted तो केवल uterine ही नहीं कोई और भी body के orifice होते हैं वहाँ से अगर bleeding हो रही है passive hemorrhage हो रहा है ठीक है अपने आपी blood बह ही जा रहा है passive hemorrhage हो रहा है and blood का character कैसा है dark और clotted dark और clotted blood है तो ये medicine indicate होती है metroragia में दे सकते है with violent cramps and uterine colic after abortion, miscarriage or labor with cancer uterine यानि कि metroragia की अगर किसी में condition आती है, metroragia मतलब होता है intermittent flow of menses यानि कि कुछ दिन bleeding हुई, कुछ दिन रुख गई, कुछ दिन फिर होने लगी, कोई cycle अच्छे से नहीं जल रहा है in between flow हो रहा है, that is metroragia metroragia के अंदर patient में अगर violent cramps आ रहे हैं यानि कि पेट में बहुत ज़्यादा दर दो रहा है, बहुत ज़्यादा cramping हो रही है uterine colic है, especially तब जब patient का पहले history हो abortion होने की, miscarriage की या labor के दौरान miscarriage होने की history मिली हो या uterus में cancer की history हो, तो उसके बाद अगर ऐसे complaints आती हैं इसके बाद menstrual troubles में भी यह helpful है, जैसे कि अगर menses इसमें आएंगे, too early, too profuse, जल्दी आएंगे, और quantity क्या है, जादा है and protracted tardy in starting, first day merely a show, first day क्या होगा menses में, हलका सा spotting आएगा, बहुत ज़्यादा नहीं होगा, हलका सा then second day क्या होगा, बहुत तेस जर्दोने लगजेगा, colic है, vomiting होईगी, hemorrhage बहुत ज़्यादा होगा, बहुत ज़्यादा bleeding होईगी, जिसके अंदर काफी सारे clot होगे, मतलब देखो hemorrhage का character, इसमें note करो आपकी, blood जो है, bright red नहीं आ रहा, इसमें blood dark आ रहा है, clotted आ रहा है, heavy flow हो जाता है, एक बार ही कम हो गया, तो ऐसे alternate करता है, exhausting type के menses आते हैं इसमें, patient में, exhausting कैसे, जैसे की, hemorrhage from uterus, uterine inertia scarcely recovers from one period before another begins, तो hemorrhage कैसी exhausting type की है, यानि कि patient में अगर hemorrhage हो रही है, तो उसके बाद उसकी body के अंदर energy नहीं रहती, बहुत exhausted हो जाती है, पूरी body, and य यह क्यों इतना जादा hemorrhage हो रहा है, क्योंकि जो uterus है, उसका जो muscles है, उसका जो muscles है, वो पैरल, मलब एक तरीके से एक inertia के state में है, यानि कि uterus की muscles इतना actively काम नहीं कर रही, अगर वो actively काम करें, तो वो तो orifice बंद कर लेंगी, फटा फटा hemorrhage रुख जाएगा, लेकिन य hemorrhage accompanying uterine fibroid, uterine fibroid में भी अच्छा काम करता है, बेसिकले uterus से related कोई पे bleeding हो रही है, तो इसमें ये medicine बहुत अच्छा काम करती है, then next है, licoria before and after menses, इसमें जब menses patient को आएंगे, तो उससे पहले licoria होगा, licoria menses के बाद हो सकता है, and bloody dark offensive, stains difficult to wash off, licoria ऐसा है, bloody type का licoria है, dark है, offensive है and इतना ज़्यादा sticky है, मतलब इतना dark type का है कि इसका जो stain है, वो भी cloth से remove करना, wash करना difficult होता है, then इसमें urinary symptoms के लिए भी healthy बड़ सा अच्छा काम करती है, it is one of the anti-uric acid remedies, useful in urinal colic, chronic cystitis, dysuria, hematuria and albuminuria, during gestation, etc, यानि कि काफे सारी urine complaints को भी ये medicine cover करती है, anti-uric acid medicine है, uric acid जादा, अगर urine में ऐसे uric acid आ रहा है, तो उसके लिए अच्छा काम करेगी, उसको remove करने में, कम करने में, renal colic में अच्छा काम करती है, then किसी को अगर chronic cystitis है, यानि कि bladder का inflammation हो रहा है, तो उसमें भी healthy versus हम दे सकते हैं, dysuria है, यानि कि painful urination, hematuria, blood in urine, albuminuria, यानि कि albumin आ र cancerize हो रही है, तो ये थालसी बड़सा इन सभी के अदर effective है, बहुत अच्छा काम करती है, there is frequent desire for urine, ठीक है, पिशन में urine करने का बार बार desire आएगा, frequency है, ठीक है, urine का कैसा है, character heavy urine आएगा, बहुत जादा amount में urine आएगा, with brick dust sediment and phosphates, ठीक है, brick dust जैसे, इसमें sediments नजर So, that's all for Talsi Barsa Medicine, thank you so much for watching, please like, share, subscribe, thank you